फेस्बुक लाइव में आया हूँ, I wanted to give you some updates, और हाँ मैं चश्मा पहन रहा हूँ, मेरा आइसाइट मनद रीटिंग ग्लासेश के लिए है, एज के साथ लोग का आइसाइट भी चला जाता है, लेकिन विजिन हमारा एक ही है, for my community, तो मैं आज दिल्ली में हूँ, मेरा सवेरे मीटिंग भी हुआ है, दो-तिन जला में और मीटिंग है, I wanted to give you update, क्योंकि यह important है कि मेरे तीपरासा लोग समझे और जाने कि क्या developments हो रहा है, regarding our movement, regarding हमारा जो अन्दोलन है, हमारा जो अधिकार है, उसके लिए क्या बात चल रहा है सेंटर में, तो सबसे पहले, let me assure you, कि जब भी मैं दिल्ली में बात करता हूँ, मैं अपने बारे बात नहीं करता हूँ, हमारे तीपरासा के बारे बात करता हूँ, God has given me everything, भगवान ने हमें सब कुछ दिया, घर दिया, छट दिया, खाना दिया, पैसा दिया, माबाप ने सब दिया, लेकिन जिन्दगी में अगर आपको एक चीज़ खुद कमाना पड़ता है, तो वो है अच्छा नाम, वो कोई माबाप, पैसा, संपत्ती आपको नहीं दे सकता है, और आपका बुबागरा जानता है, कि मुझे अच्छा नाम तभी मिलेगा, जब मेरे तीप्रासा कम्यूनिटी को कुछ गर्मेंट अफ इंडिया से कॉंस्टिशूशनल राइट्स मिलेगा, हाँ, हमारा डिमांड है ग्रेटर तीप्रा लैंड का, और वो रहेगा, हम गवर्मेंट अफ इंडिया से उम्मीद करते हैं, कि गवर्मेंट अफ इंडिया भी एक बात को ख्लेरी समझे, कि तीप्रासा को छोड़के, इंडिजिनेस नेटिव लोगों को छोड़के, आप त्रुपुरा में कल्यान, उन्नती नहीं लाज़कते हैं, और आज ये पॉलिटिकल बात मैं नहीं कर रहा हूँ, तीप्रासा को दिल में एक चीज है, एक दुख है, ये राज्य हमारा था, ये देश हमारा था, आज हम अपने ही राज्य में, अपने अधिकार के लिए फाइट कर रहे हैं, शांती से फाइट कर रहे हैं, लेकिन क्यूं है ये, तो मैं आपको थोड़ा अपडेट करना चाहता था, सबसे पहले, टॉक्स अड्वांस स्टेज में है, मेरी मीटिंग, हमारे समाजपती की मीटिंग, MDC की मीटिंग, MLA की मीटिंग, हमारा मीटिंग हुआ है और होम मिनिस्टर से भी हुआ है, मिश्राजी से भी हुआ है और होम मिनिस्टर के ओफिशल से भी हुआ है मैं एक बात अपील करना चाहता हूँ क्योंकि जो हमारे NLFT के लोग है, जो आज भी जंगल में है, बांगला देश में है मैं आपको भी अपील करना चाहता हूँ कि शांती के लाइन में आईए Don't indulge in violence बंदुक से समस्या का हल नहीं होगा आईए, अपना डिमांड रखे और हम सब पार्टी को से बड़ा होकर और्गनाइजेशन से बड़ा होकर दिल्ली में इस बार एक आवाज में अपना डिमांड रखे देखे, थांसा का मतलब unity होता है लेकिन मैं एक बात बोल रहा हूँ टीपरासा का सबसे बड़ा दुश्मन हमारा लैक ओफ थांसा है जब हम दिल्ली में एक आवाज में बात करेंगे अपना कोई भी प्रॉब्लम हो तुरुपरा में पोलिटिकल डिफ्रेंसेज हो आईडिलोजिकल डिफ्रेंसेज हो एक दूसरी के संग आपका बनता नहीं हो वो आप अगर तला में छोड़ी है तुरुपरा में छोड़ी है लेकिन जब गर्मेंट अव इंडिया किसी का भी हो कॉंग्रिस का हो या आज बीजीपी का हो जब हम गर्मेंट अव इंडिया से बात करेंगे तो हमें तीपरा सा का प्रॉब्लम